फेल हो गया था मैं एक मोड्यूल में मेल आती है युनिवस्टी की तरफ से आपको पूर अकैडमिक प्रैक्टिस के अंडर आपको कंसीडर किया गया है अगर आपको एक बहुत इंपोर्टन चीज शेयर करने जा रहा हूँ जैसा कि मेरे साथ हुआ है तो मैं उसको आपको बताऊंगा कि मेरे साथ क्या हुआ और मैंने उसको कैसे सोट आउट किया अगर आप भी किसी भी मोड्यूल में फेल हुए है और आपके पास फिलाल मैं BPP University में स्टड़ी कर रहा हूँ अगर किसी भी उन्वरसिटी से अगर ऐसा कुछ होता है तो I hope कि सबका सेम ही होगा आप वो तरीका अपना सकते हैं तो सबसे पहले हुआ क्या था मैं आपको यह बताता हूं मैंने अपना एक मिरे मे कर दिन अब मैं mir ंजा M में मिरे फर्स्ट डर्म के एक मॉड्यूल में मेरी आ चुकी ती अफेल हम वाँ से टिनल में तो उसके बाद मेने अपना री-टार्म dragon गया जैसिसे मैं भूफ हो गया तो अब मुझे इस बारे में टेंशन लेने की निड़ने क्यों आपने री असमेंट में पास हो गया हूं पहले फेल हुआ तो मैंने लिए राइसे रिपार राइसे री सब्मिट किया और मैं पास हो गया बट इंस्टेंटलि आफ्टर फिव ड practice के under आपको consider किया गया है इसका मतलब यह हुता है कि यह एक वर्निंग होती है कि आपका जो भी exam आपने दिया था और उसमें आपको consider कर लिया है कि आपके जितने भी positive points होते हैं वो आपके remove कर लिया जाते हैं तो जैसी मेरे पास बहुत लंबी email आई थी मैं आपको वह email आपको शोग करूंगा यह आप सक्रीन पे देख सकते हैं कि यह एक पूरी email आई हुई है मेरे पास कि मैंने जो रायाइसमेंट दिया था उसमें मुझे पूर बींड के इंडर और यह और और पॉल्स्टि नहीं दी तो यह सब पूरी इमेल मेरे पास आई और उसके बाद मैं पूरी तरह से घबरा गया I was scared at that time because मेरे पास कोई और option नहीं है क्योंकि मैं सोचा हूँ कि आगे PSW लेना है तो मैंने सोचा कि यार इमेल आही है तो और भी स्टूड़ेंट से बात की और मुझे पता चला है कि बहुत ही रेर स्टूड़ेंट से जिनके पास ये इमेल आई थी after resubmitting तो इसका solution मैंने काफी दिनों तक देखा कि माओ मेरे पास इसमें एक लाइन मेंचन थी कि you have only 20 days for this student query you have to contact with the student sports do not respond this email so I contacted with the student sport team and they didn't respond well so then I contacted with my last module teacher so he told me that I will email and you can contact them with the module leader so I got the email and I contacted them and it was the time that I was left with the ma'am so I told all my problems that I have already passed but why did I have the email even passed so they didn't have any response to me for a few days but I have only one email that I am sorry for the delay that I was on holidays but if you have passed then you will have no tension but you have to ensure that you are working on the your referencing skills in in further assignments so then I got my doubts clear that I don't have any attention and I have to clarify that it has to be a fact that I have to take a PSW or I can have any effect on it or not so they told me that it has to be no effect on it if you have any effect on it in future then you can show that your question do it that you can show you that's it so I have to be a request if you have something that you have something that you have done that you have to make email out of your university you will have to have to submit your request to your university to your university it will be a poor academic practice to consider you and all positive points removed मोव कर लिये गए हैं और अब आप सो फिर भी आपके पास से म plac लाए तो यह सिरफ का वो लीटर होता है, तो मैंने उसी दाउस को इमेल करी, तो उन्होंने मुझे रिस्पॉंस दिया, और उन्होंने मेरी सारी प्रोबलम सोट आउट करी, तो मैं आपको इमेल भी मैंने अल्रेडी मेंशन कर दी गई है, और आपको मैं वो format भी दूँगा जैसे कि मैंने अपनी problem सारी के सारी उन्हें बताई थी तो thanks for the watching this video and subscribe my channel for getting more information video. Thank you. Jai Shri Ram